Hello guys, welcome to TechBuzz. तो आज मैं रिव्यू कर रहा हूँ Vivo के नए midranger phone का, जो है Vivo Y35। ये अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है और इसको कुछ मैं तीन चार दिन से यूज़ कर रहा हूँ। ये फ़ोन की Price है अराउंड 18,500। तो आज मैं इसका एक In-depth review करूंगा, बात करूंगा इसके डिज़ाइन, camera, फीचर्स और gaming performance के बारे में, और आपको बताऊंगा कि ये फ़ोन लेना वर्थ या नहीं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आ सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Vivo Y35 India में एक ही वेरिएंट में अवेलेबल है, eight G B one two eight eight G B, जिसकी Price है 18,500। तो ये फ़ोन मैं तीन चार दिन से यूज़ कर रहा हूँ और इस वीडियो में हम देखेंगे इसके pros and cons. Y35 run कर रहा है एंड्रॉइड 12 पर with latest Funtouch OS 12, जिसकी वजह से इसमें काफ़ी कस्टमाइजेशन ऑप्शन है, जैसे आप वॉलपेपर कलर के हिसाब से यूआई का कलर चेंज कर सकते हैं। बाकी इसमें थीम और आइकॉन्स के लुक को चेंज करने का भी ऑप्शन दिया गया है थीम स्टोर में। यूजेबिलिटी की बात करेंगे तो फ़ोन के यूआई में लैग नहीं है, कितने भी बैकग्राउंड में ऐप खुले हो तो भी फ़ोन स्लो नहीं पड़ता। ऐप्स भी फास्ट खुल जाते हैं, ऐप को टच करने और ओपन होने के बीच ज़्यादा कोई डिले नहीं होता। और इसमें L P D D R four X RAM और U F S two point two की स्टोरेज दी गई है, तो डेली यूजेज में आपको ये फ़ोन परेशान नहीं करेगा। बट इसमें अभी भी काफ़ी सारे ब्लोटर ऐप्स पहले से लोडेड है, जैसे कि Moj, Josh, hot apps, Byju's, ShareChat और डेली हंट, जो कंटिन्यूसली बेकार एड्स display करते रहते हैं नोटिफिकेशन पैनल में। बट थैंकफुली इनमें से कुछ ऐप्स को आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है और मुझे आराम से एक दिन का Battery Backup मिल रहा है इस फ़ोन पर। तो अगर आप लाइट यूज़र है तो ये डेढ़ दिन भी चल जाएगा। ये फ़ोन 44 वाट फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, जिसे 34 मिनट्स में 70% चार्ज हो जाता है। डिज़ाइन की बात करेंगे तो ये काफ़ी सिमिलर है Vivo T1 से। फ्रंट में आपको 6.5 इंच का full H D plus I P S L C D display मिलता है। इसकी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है 83.4%, क्योंकि ओवरऑल साइड बेजल तो कम है बट नीचे चिन एरिया में थोड़े ज़्यादा है और प्रोटेक्शन के लिए पांडा ग्लास दिया गया है। साइड में flat plastic frame with matte finish जो काफ़ी अच्छा दिखता है। बैक में स्पार्कलिंग इफेक्ट मिलता है इस गोल्ड कलर में जो काफ़ी अच्छा दिखता है और इस पर फिंगरप्रिंट मार्क्स भी नहीं आते। camera बम्प ज़्यादा नहीं है और camera मॉडल का डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है with dark chrome shiny finish और डिफरेंट साइज में camera सेंसर्स। ओवरऑल इस Price में ये काफ़ी अच्छा दिखता है। बाकी ये I P five X dust resistant और I P X four water resistant भी है, तो हल्के फुल्के वाटर ड्रॉप से इस पर कोई इशू नहीं आएगा। ये फ़ोन दो कलर्स में अवेलेबल है, ये गोल्ड और दूसरा ब्लैक कलर। फ़ोन में नीचे दिया है mic, type C U S B port, three point five M audio jack और स्पीकर ग्रिल। अपर साइड में है सिम कार्ड स्लॉट। इस फ़ोन में ड्यूल सिम का सपोर्ट है with S D card support up to one T B. Right side में है वॉल्यूम बटन्स और लॉक बटन जो फिंगरप्रिंट स्कैनर का भी काम करता है। बैक में मिलता है triple camera setup with L E D flash. Front में है selfie camera on the water drop notch और ईयरपीस। फ़ोन थोड़ा बड़ा है तो यूज़ करने के लिए दो हाथ का इस्तेमाल करना पड़ेगा। फ्लैट फ्रेम है बट एजेस कर्व्ड है तो हाथ में अनकंफर्टेबल भी नहीं लगता। ग्रिप डिसेंट है, बाकी फ़ोन काफ़ी पतला है एट 8.3 एम एम और लाइट वेट भी है एट 188 ग्राम्स, तो यूज़ करने में ज़्यादा बल्कि भी नहीं लगता।
सोशल मीडिया ऐप जैसे स्नैपचैट और इंस्टाग्राम अच्छे से चल जाते हैं इसमें। फिल्टर्स फास्ट लोड होते हैं, कोई लैग या फ्रेम ड्रॉप नहीं मिलता फिल्टर लोड होने के बाद। इसी तरह इंस्टाग्राम भी स्मूथ है इस पर, और क्योंकि इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला display दिया है, इसीलिए स्क्रॉलिंग एंड स्वाइपिंग काफ़ी स्मूथ लगता है। Vivo Y35 में दिया है Snapdragon 680 chipset with an octa-core processor and Adreno 610 GPU। ये एक ही स्टोरेज ऑप्शन के साथ अवेलेबल है eight G B one twenty eight G B और इसमें एक्सटेंडेड रैम वाला फीचर भी दिया है, जिससे ये ऑनबोर्ड स्टोरेज से एक्स्ट्रा एट जी बी का एज रैम यूज़ कर सकता है। तो टोटल आपको सिक्सटीन जी बी तक का रैम मिल सकता है ज़रूरत पड़ने पर। Snapdragon 680 एक डिसेंट लेवल का पावरफुल चिपसेट है और Performance की बात करेंगे तो इसमें आप हैंड गेम्स आराम से खेल सकते हैं मीडियम सेटिंग्स पर। आपको बस कभी कभार थोड़े फ्रेम ड्रॉप मिल सकते हैं। But battle grounds mobile India या पबजी का इसमें कुछ आपको खास एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा, क्योंकि ये फ़ोन पबजी स्मूथ पर हाई एफपीएस और बैलेंस पर मीडियम एफपीएस तक ही सपोर्ट करता है और एचडी का तो सपोर्ट ही नहीं मिलता, जो काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है। जायरो इसमें डिसेंट काम करता है, फास्ट एंड एक्यूरेट है, बट इससे थोड़े सस्ते में आपको Redmi Note 11T available है, जिसमें स्मूथ पर अल्ट्रा एफपीएस और एचडी पर हाई एफपीएस का सपोर्ट मिलता है और साथ में वो एक 5g फ़ोन है। तो मेरा गेम सेट है स्मूथ प्लस हाई एफपीएस पर और इसमें आपको गेमिंग का डिसेंट एक्सपीरियंस मिलेगा। आप देख सकते हैं कि ग्राफिक्स डिसेंट है, कोई लैग या फ्रेम ड्रॉप नहीं है, बस कभी कभार दूर के ऑब्जेक्ट्स लोड होते हुए दिख जाते हैं। बट थैंकफुली गेमिंग के वक्त फ़ोन ज़्यादा हीट नहीं होता, तो गेमिंग एक्सपीरियंस मैं कहूँगा इसमें डिसेंट है, कुछ खास नहीं है। अगर आपको थोड़ा बेटर एक्सपीरियंस चाहिए तो आप Redmi Note 11T ले सकते हैं। camera की बात करेंगे तो इसमें आपको triple camera setup मिलता है। पहला है 50 megapixel f one point eight aperture camera with auto focus, दूसरा है 2 megapixel f two point four aperture macro camera और लास्ट है 2 megapixel f two point four aperture depth sensor. Stock camera app में आपको कुछ बेसिक फीचर मिलते हैं, जैसे कि portrait mode, A I colour mode, night mode, pro mode, H D R, double exposure, A R stickers, live filters, beauty mode और पैनोरमा। आप टेन एटी पी वीडियो शूट कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पर और one twenty F P S slomo का ऑप्शन दिया गया है। Sixty F P S video seven twenty P पर अवेलेबल है। फ्रंट में है sixteen megapixel f two point zero aperture selfie camera which can shoot ten eighty P at thirty F P S. Selfie camera में भी आपको portrait mode, live filters, A R stickers और ब्यूटी मोड मिलता है। तो चलिए कुछ camera sample देखते हैं। Price के हिसाब से डे टाइम फोटोज इसमें काफ़ी अच्छे आते हैं, डिटेल्स काफ़ी शार्प है, ए आई कलर मोड की वजह से कलर्स थोड़े वाइब्रेंट है। ओवरऑल काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है ये डे टाइम में। पोर्ट्रेट फोटोज डिसेंट आते हैं, एज डिटेक्शन का कोई इशू नहीं है और स्किन टोन्स काफ़ी हद तक ठीक ठाक है। H D R shots normal light में अच्छे हैं, बट डायरेक्ट सनलाइट में कभी सन एरिया थोड़ा ओवर एक्सपोज होता है या कभी फोरग्राउंड थोड़ा डार्क हो जाता है। इंडोर लाइटिंग कंडीशंस में फोटोज अच्छे आते हैं, कलर वाइब्रेंट है और लाइट्स को भी अच्छे से कंट्रोल करता है। लो लाइट Performance डिसेंट है क्योंकि लाइट्स को अच्छे से कंट्रोल करता है, बस कभी कभार थोड़े अजीब आते हैं कलर्स या फिर हाईलाइट्स जैसे वाइट कलर थोड़ा ओवर एक्सपोज हो जाता है। सेल्फीज इंडोर हो या आउटडोर दोनों जगह डिसेंट है, स्किन टोन्स कुछ हद तक प्रॉपर है और फोटो शार्प भी है।
ये है Vivo Y35 के बैक कैमरे का video sample ten eighty P thirty F P S पर। अगर आप सेवन ट्वेंटी पे स्विच करेंगे तो आपको सिक्सटी एफ पी एस का भी ऑप्शन मिलता है। और जो स्टेबलाइजेशन है उसे मैंने फ़िलहाल स्टैंडर्ड पर रखा है, फिर भी आप स्टेबलाइजेशन देख सकते हैं कि वीडियो थोड़ा शेकी है। कलर्स इसमें अच्छे आ रहे हैं, एच डी आर भी इसका ठीक ठाक काम कर रहा है। camera घुमा कर देखते हैं।
तो एच डी आर इसका अच्छा काम कर लेता है। बाकी इस वीडियो से आप इसके माइक का भी अंदाज़ा लगा सकते हैं।
ये है Vivo Y35 के बैक कैमरे का video sample ten eighty p thirty F P S पर और इसमें जो स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन है उसे मैंने ऑन रखा है,
जिसकी वजह से वीडियो में थोड़ा हेजी इफेक्ट आ रहा है।
वीडियो में कलर्स ठीक ठाक है, वीडियो थोड़ा सा डार्क है। इस Price पॉइंट पर कुछ दूसरे फ़ोन्स भी है जो इससे बेटर वीडियो क्वालिटी देते हैं, तो इसकी वीडियो क्वालिटी मुझे कुछ खास नहीं लगी।
सेफ्टी की बात करेंगे तो इसमें आपको लॉक बटन पर फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो फास्ट एंड सिक्योर है। आपको फेस अनलॉक भी मिलता है जो फास्ट है, बट सिक्योरिटी वाइज कुछ खास नहीं है। display की बात करेंगे तो इसमें आपको 6.5 इंच का I P S L C D display मिलता है with ten eighty by two four zero eight pixels and four zero one P P I density. Display के कलर्स वाइब्रेंट है, इसका display शार्प है, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट रेशियो और व्यूइंग एंगल्स डिसेंट है। display टिल्ट करने पर भी कलर्स ज़्यादा वॉश्ड आउट नहीं लगते। आउटडोर ब्राइटनेस कुछ खास नहीं है इसकी। नॉर्मल सनलाइट में इसका display मुश्किल से विजिबल रहता है, तो 12 बजे की धूप में ये इशू दे सकता है आपको विजिबिलिटी में।
तो अब करते हैं इसके स्पीकर का sound चेक। इसमें सिंगल स्पीकर दिया गया है नीचे की तरफ, तो चेक करते हैं sound. तो सिंगल स्पीकर होने के बाद भी इसका sound अच्छा खासा लाउड है, लेकिन sound फुल वॉल्यूम पर थोड़ा सा डिस्टॉर्ट होता है और क्लैरिटी भी कुछ इससे खास नहीं है, तो इसकी sound क्वालिटी मुझे बस डिसेंट लगी।
बाकी इसमें वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट है, तो स्ट्रीमिंग ऐप पर ये एच डी वीडियो स्ट्रीम कर सकता है। बाकी camera टू ए पी आई में आपको लेवल 3 का सपोर्ट मिलता है, तो जी कैम मोड इसमें सपोर्ट हो जाएंगे विथ ऑल फीचर्स। इस फोन का एक मेजर ड्रॉबैक है कि साढ़े अठारह हज़ार का फ़ोन होने के बाद भी इसमें 5g का सपोर्ट नहीं है, जबकि इससे सस्ते फ़ोन्स भी 5g के साथ अवेलेबल है मार्केट में। तो अक्टूबर में 5g आने के बाद आप उसका मज़ा नहीं ले पाएंगे इसमें। तो ये था हमारा full and final review of Vivo Y35। Daily use और camera के लिए फ़ोन डिसेंट है, बस gaming performance के लिए इससे बेटर फ़ोन्स अवेलेबल है मार्केट में। अगर ये डिस्काउंट वगैरह के साथ साढ़े पंद्रह सोलह हज़ार तक मिलता है तो काफ़ी अच्छा पैकेज है। आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा। और अगर आपको हमारा ये Honest Review पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। हम जल्दी लौटेंगे इसी टेक एंड गैजेट वीडियोस के साथ। So till then stay tuned.